Hello friends, आज हम C लैंग्वेज की सीरीज़ में एक और प्रोग्राम palindrome के प्रोग्राम को बनाएंगे। palindrome के प्रोग्राम को अगर हम देखें तो palindrome का मतलब होता है कि जैसे कोई नंबर है 121 और उसको रिवर्स किया जाए तो वही नंबर आए, यानी कि जब हम इसका रिवर्स करें तो हमें 121 ही मिले, तो that is a palindrome number. ये हर एक नंबर के साथ नहीं होता। जैसे 123 है तो इसका रिवर्स 321 है, ये palindrome नहीं है लेकिन ये palindrome है। palindrome हम स्ट्रिंग्स के अंदर भी देखते हैं और इसके अलावा हम न्यूमेरिक वैल्यू में भी देखते हैं। ठीक है, तो स्ट्रिंग्स में जैसे हमने ये नंबर्स में palindrome है, और अगर हम स्ट्रिंग्स की बात करें तो उसमें जैसे हमने स्टोर किया मैडम, नितिन, एन भी बड़े करना पड़ेगा, मलयालम, ऐसे जितने भी शब्द होते हैं these all are the palindrome strings, क्योंकि मैडम को रिवर्स करेंगे, नितिन को रिवर्स करेंगे, you will get the same. ठीक है, तो नंबर्स पे palindrome देखेंगे हम लोग कि नंबर्स पे palindrome कैसे चेक कर सकते हैं। palindrome जांच करने के लिए सबसे पहले हम नंबर का रिवर्स बनाएंगे। देखिए कैसे। सबसे पहले हम एक वेरिएबल लेंगे n, reverse के लिए r, d and k। Enter a number, number input करेंगे हम लोग n के अंदर। अब यहाँ पे हम रिवर्स का लॉजिक लगाएंगे कि नंबर का रिवर्स कर दे, पर नंबर के रिवर्स करने से पहले हम नंबर को किसी थर्ड वेरिएबल में स्टोर कर देंगे। जैसे हमने इसमें स्टोर कर दिया, अब इसका रिवर्स are में आएगा। ये लाइन बड़ी अहम है और ये लाइन की वजह से ही काफ़ी सारे स्टूडेंट्स कंफ्यूज रहते हैं कि ये प्रोग्राम का हमने रिवर्स कर दिया लेकिन हमारा आउटपुट सही नहीं आ रहा, हमने रिवर्स नंबर को ओरिजिनल नंबर के साथ कंपेयर कर दिया, हमारा आउटपुट सही नहीं आ रहा। तो उसका रीज़न है क्योंकि ये लाइन अभी हम समझाएंगे कि इस लाइन का फंडा क्या है, तब आपके कॉन्सेप्ट्स और क्लियर होंगे। While n greater than 0, d equal to n का मॉडुलस किया 10 से, रिवर्स करने का लॉजिक है ये n divide by 10।
ये ऑलरेडी हम वाइल लूप के एडवांस प्रैक्टिस क्वेश्चंस के अंदर हमने रिवर्स ऑफ डिजिट का प्रोग्राम ऑलरेडी समझाया हुआ है, तो यहाँ मैं रिपीट नहीं कर रहा हूँ। यहाँ मैं आपको ये बता रहा हूँ कि लॉजिक रिवर्स करने का, you will get the reverse, R के अंदर you will get the reverse, ठीक है ना। तो <clears throat> अब बाहर आके हम चेक करेंगे क्या k की वैल्यू r की वैल्यू की इक्वल है। If it is तो number is palindrome, else number is not a palindrome. देखिए समझ लेते हैं कि ये लाइन का मतलब क्या है। देखिए n में आपने डाला 121, all we know it's a palindrome number, ठीक है। अगर मान लीजिए ये लाइन हमारे पास नहीं होती तो ये लॉजिक है रिवर्स निकालने का। जैसे चलिए हम समझ लेते हैं फटाफट से एक बार और। 121 का हमने मॉडुलस किया 10 से, will get 1, क्योंकि जब भी हम मॉडुलस करते हैं तो लास्ट डिजिट आती है, आप देख सकते हैं रिमाइंडर 1 बचा तो 1 आ गया, तो d में 1 आ गया। R की वैल्यू शुरू में आपको 0 करनी पड़ेगी, हमने करी नहीं है, वो कर देते हैं। तो r की वैल्यू भाई 0 है, 0 into 10 0 plus d, d के अंदर आया 1 तो 1, तो 0 0 into 10 0 plus 1 1, तो r की वैल्यू 1 हो गई। फिर n को हमने डिवाइड किया 10 से, जब 10 से डिवाइड करेंगे रिजल्ट वापस n में लेकर आ रहे हैं, तो जो n 121 था, जो n की वैल्यू 121 थी, अब बदल के कितनी हो गई, 12 हो गई। आप देख सकते हैं 12 आ रहा है, तो n change हो रहा है। ये लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट है समझने वाली सभी स्टूडेंट्स के लिए। n equal to n divide by 10 है, it means के n अपनी ओरिजिनल वैल्यू को लूज कर रहा है, n एक एक डिजिट पीछे से हटाता जा रहा है क्योंकि डिवाइड हो रहा है, तो n की वैल्यू 12 हो गई। तो अब n जो मेरा ओरिजिनल नंबर था, अब वो मेरा ओरिजिनल वैल्यू कंटेन नहीं कर रहा, इसीलिए मैंने n को k में स्टोर किया क्योंकि n अंदर बदल रहा है। तो जब लूप ब्रेक होगा तब n कितने पे लूप ब्रेक होगा, 0 पे ब्रेक होगा। तो मैं 0 को थोड़ी कंपेयर करवाऊंगा r से, ठीक है। अगर मैंने k नहीं लिया होता तो मैं यहाँ पे n लगाता। स्टूडेंट यही करता है कि रिवर्स ऑफ डिजिट को ओरिजिनल नंबर के साथ कंपेयर करता है, लेकिन भूल जाता है कि वो n को बीच में चेंज कर रहा है, n बीच में चेंज हो रहा है। When it changes तो n अपनी वैल्यू लूज कर गया, तो आपका palindrome Number होने के बाद भी रिजल्ट not a palindrome आता, ठीक है। इसलिए हमने यहाँ पर k का कॉन्सेप्ट यूज किया कि ओरिजिनल वैल्यू हमसे लूज ना हो। तो अब ऊपर के 12 बड़ा 0 से 12 का मॉडुलस किया 10 से, अब 12 को करेंगे तो कितना आ जाएगा, 2 आ जाएगा, है ना। 12 को मॉडुलस करेंगे 10 से, 10 1 10, रिमाइंडर 2 बचा। आर की वैल्यू 1 into 10 10, 1 into 10 10 plus 2 12।
फिर 12 को 10 से डिवाइड किया तो 1 बचा, अब n 1 हो गया, 1 बड़ा 0 से, 1 का मॉडुलस किया 10 से तो फिर 1 का मॉडुलस करोगे 10 से तो छोटे को बड़े से मॉडुलस करेंगे, छोटा ही आता है, 1 आ गया। आर की वैल्यू है 12 इंटू 10 120 प्लस 1 121, तो आर में आ गया 121 यानी कि रिवर्स, 1 डिवाइड बाई 10 यानी कि 0, 0 होती लूप पर गया ब्रेक। के जिसके अंदर 121 ऑलरेडी हमने स्टोर किया हुआ था उसको हम रिवर्स यानी कि 121 के साथ मैच करेंगे, which is equal, hence number is a palindrome। ठीक है, तो इस तरीके से हम palindrome का क्वेश्चन न्यूमेरिक में करते हैं, नंबर्स में करते हैं। आप इसको क्या करेंगे, आप इसको फंक्शन के थ्रू करके देखेंगे। ठीक है, अब हम एक बार स्ट्रिंग्स का भी देख लेते हैं, स्ट्रिंग्स में कैसे palindrome फाइंड आउट करते हैं। स्ट्रिंग्स के लिए आप पहले स्ट्रिंग्स के कॉन्सेप्ट को पढ़ेंगे, प्री रिक्विजिट है, स्ट्रिंग्स पता होना चाहिए, इनपुट लेना आउटपुट लेना, कुछ बेसिक फंक्शंस उसमें पता होने चाहिए। इनबिल्ट फंक्शंस मैंने ऑलरेडी काफ़ी सारे बताए हुए हैं, वो सब आपको पता होने चाहिए। हमने स्ट्रिंग ले लिया मान लीजिए 30 कैरेक्टर्स का। अब यहाँ पे हम स्ट्रिंग इनपुट कर रहे हैं, एंटर स्ट्रिंग गेट्स str। एक छोटा तरीका है कि भाई हम रिवर्स निकाल के डायरेक्ट कंपेयर कर दें, पर मैं थोड़ा सा एक लेंथी मेथड से बता रहा हूँ जहाँ पे हम strrev का यूज़ बेसिकली नहीं करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे हम एक वेरिएबल ले लेते हैं और लेंथ के लिए l equal to 0 एक वेरिएबल i ले लेते हैं इक्वल टू 0। फ्लैग भी ले सकते हैं अगर लेना चाहें तो, फ्लैग इक्वल टू 0। तो हमने यहाँ पे किया l equal to strlen, या लेंथ के लिए भी हम नहीं यूज़ करते, बिना लाइब्रेरी फंक्शन के ही सारा प्रोग्राम बना लेते हैं। While str of L not equals to backslash 0, backslash 0 all we know this is the string terminator, और L plus plus लगा देंगे, ये हमें लेंथ बता देगा स्ट्रिंग की। इसके बाद हम L minus minus कर देंगे, बैकस्लैश 0 से वो इस वाले करेक्टर में आ जाएगा। जैसे आपने यहाँ पे डाला madam MADAM backslash 0, तो ये कब तक चलेगा, जब तक एल की वैल्यू 5 नहीं हो जाती है ना। 5 पे लूप ब्रेक हो जाएगा, बाहर निकल के एल की वैल्यू कितनी कर देगा, ये एल की वैल्यू 4 कर देगा। अभी आई की वैल्यू 0 है, एल की वैल्यू 4 हो गई है। ये प्लस प्लस तो ये एक ही स्टेटमेंट है लूप के अंदर, तो मैंने ब्रैकेट नहीं लगाया, एल माइनस माइनस कर दिया, ठीक है। अब मैं यहाँ पे कंपेयर कर सकता हूँ, क्या लूप दोबारा लगेगा, while I less than equals to L, जब तक कि मेरा I L से छोटे है तब तक चले। और क्या करे, कंपेयर करे, क्या str of I not equal to str of L है, कहीं ऐसा है तो फ्लैग की वैल्यू 1 करके ब्रेक कर दे, फ्लैग की वैल्यू 1 करके ब्रेक कर दे। ये लाइन मैं ऊपर लिख देता हूँ, शायद दिखने में दिक्कत ना हो, ये पूरा स्टेटमेंट ऊपर लिख देते हैं। यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं, while I less than equals to L if str of I not equals to str of L, तो फ्लैग की वैल्यू 1 करके ब्रेक कर दीजिए, I plus plus L minus minus, ठीक है। अब हम नीचे फ्लैग की वैल्यू चेक करेंगे, अगर वो 0 है तो वो दे देंगे palindrome, और 1 है तो दे देंगे not palindrome. Flag equal to 0 तो puts string is palindrome, else puts string is not a palindrome, get ch। और इसके बाद हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ ब्रैकेट क्लोज किया है। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ पे मैं डिक्टेट कर रहा हूँ गेट ch और नीचे ब्रैकेट क्लोज है। देखिए बड़ा इजी कॉन्सेप्ट है, बिना हमने किसी लाइब्रेरी फंक्शन के ये पूरे प्रोग्राम को डेवलप किया है। हमने यहाँ पे स्ट्रिंग इनपुट करी, उसकी लेंथ निकाली, मान लीजिए 4, एल की 5 आ गई तो 4 हो गई एल की वैल्यू माइनस माइनस करने पे। आई की इनिशियल वैल्यू 0 है। हम कह रहे हैं जब तक आई मेरा छोटा है एल से, जब तक I L को क्रॉस ना करे तब तक चले। क्या कंपेयर कर रहे हैं, str of आई यानी कि str of 0 str of 4, क्या ये इक्वल नहीं है? They all are equal, ठीक है ना, ये तो इक्वल है, इक्वल है तो इफ में जाएगा नहीं, I plus plus L minus minus, I plus plus L minus minus. अब 1 और 3 को कंपेयर किया जाएगा, क्या 1 और 3 इक्वल नहीं है? हम कह रहे हैं not equal to, तो अंदर एंटर करें, नहीं इक्वल है, I plus plus L minus minus. तो अब ये भी हो गया। अब इसको कंपेयर किया जा रहा है, क्या दोनों इक्वल नहीं है? इक्वल है, ठीक है ना। तो पहले हमने किसको कंपेयर किया, पहले हमने कंपेयर किया इसको इसके साथ, फिर इसको इसके साथ, फिर इसको इसके साथ कंपेयर किया। 2 2 इक्वल नहीं है, इक्वल है, i plus plus l minus minus। जैसे i की वैल्यू 3 हुई और l की वैल्यू जैसे 1 हुई, तो i अब बड़ा हो गया l से, i छोटा नहीं रहा, लूप ब्रेक हो गया, फ्लैग की इनिशियल वैल्यू 0 थी, 0 की 0 रही, string is palindrome print हो गया। ठीक है, अगर आपने कुछ और शब्द डाला होता, जैसे आपने डाला होता मान लीजिए दिल्ली, तो DELHI, ये भी 5 का है, तो L की वैल्यू 4 पे स्टोर होता है, ये भी 0 1 2 3 4, और यहाँ पे बैकस्लैश 0 होता तो L की वैल्यू ये भी सेम मैडम की तरह ही करेक्टर्स है इसमें भी, तो L की वैल्यू 4, I की वैल्यू 0। क्या S T of 0 S T of 4 के इक्वल नहीं है? यस, इक्वल नहीं है, तो फ्लैग की वैल्यू आ जाती 1, ब्रेक करके बाहर आ जाते लूप से। फ्लैग की वैल्यू जो कि 1 आपने कर दी है तो 0 तो नहीं है, so string is not a palindrome. This is the end of while loop. तो भाई ये प्रोग्राम जो बना है, ये प्रोग्राम बना है बिना किसी स्टैंडर्ड लाइब्रेरी फंक्शन के। ठीक है, प्रीरिक्विजिट है इस वाले क्वेश्चन के लिए पर्टिकुलरली कि आपको स्ट्रिंग्स पता होनी चाहिए, स्ट्रिंग्स के आप लेक्चर्स देखिए, उसके बाद ही इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करिएगा, तभी क्लियर होगा। ठीक है, ठीक है, आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you.